अगर आपने हमारा चनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज हमारा चनल सब्सक्राइब करें और बैल आइकन दमाएं जिससे आपको हमारी वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहें दौकरिया जील को सुल्तान कुतुबुद्दीन द्वारा पंद्रवी सदी में बनाया गया था यह काम 1451 इस्वी में पूरा हुआ था और इसे कुतुब हौज या हौजे कुतुब के नाम से भी जाना जाता है इसे राजाओ द्वारा स्तान के लिए प्रियोक किया जाता था इसमें जल शोधन प्रणाली भी लगी हुई थी लेकिन समय के साथ वह विलुप्त हो गई इस जील के एक तरफ से एक रास्ता खुलता है जो नगीना वाडी नाम के एक उद्ध्यान में विलीन हो जाता है यह उद्ध्यान जील के केंदर में स्थित है इस जील की परिजी साड़े चार किलोमीटर के आकार की है यह है एहमदाबाद के इतिहास की विरासत का एक नायाब नमूना है जील के केंदर में एक कृत्रिन द्वीब भी बना है जो अपने आप में बहुत सुन्दर प्रतीत होता है कांकरिया जील के किनारे एक प्राचीन मंदिर भी बना है जिसके कारण यहां का माहौल भक्ति पूर रहता है कांकरिया एहमदाबाद के प्रसिद्य परेटन स्थलों में से एक है यहां पर आप वाटर स्पोर्ट्स और टॉय ट्रेन का आनन्द भी ले सकते है साथ ही खाने पीने के स्टॉल्स का मज़ा लेने के साथ साथ शॉपिंग का आनन्द भी ले सकते हैं यहां पर एक वाटर एंड लाइट शो एक जडिया घर एक संग्रहल है और बच्चों के लिए एक पार भी बना हुआ है कुल मिला के यह कहा जा सकता है कि कांकरिया जील एक परफेक्ट वीकेंड पिकनिक स्पॉट है कांकर्ण के कांकर प्षक्वज भीकेंड़ UM कर markets परेड़ करेक्ट भीकेंड के य हुआ है झाल झाल